Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, जो हम ये कार्डिगन बना रहे थे, ये इसका सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको ये गले से बनाना स्टार्ट किया था और इसमें हमने ये पैटर्न डालना सीखा था और बनाते हुए हम नीचे की तरफ आए थे और इसमें हमने बैक का और फ्रंट का पार्ट भी अलग करना सीखा था कि किस तरह से बनाएंगे। तो आज देखिए इसका सेकंड पार्ट है, इसमें मैं आपको बाजू, गला और बटन पट्टी बनाना सिखाऊंगी कि किस तरह से बनाएंगे। देखिए हमने इसकी लेंथ बनाकर कंप्लीट की है, आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग इसको बनाइएगा जितनी भी आपको इसे लंबा रखना है। और अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले हम इसका गला बनाएंगे और फिर हम इसमें आगे बनाएंगे। देखिए हम यहाँ पर धागा ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर ये फर्स्ट चेन है हमारे डबल क्रोशिया, इसके अंदर हम धागा ज्वाइंट करेंगे और तीन चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई है। अब हम धागा लेंगे। देखिए इसमें हम एक फ्रंट पोस्ट और एक बैक पोस्ट का डबल बॉर्डर बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने सिंपल थ्री की चेन रखी है और जब आप बनाएंगे तो यहाँ पर देखिए दिखाई देगा आपको कि ये हमारा फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना है, फिर नेक्स्ट हमारा सिंपल बना है। जो हमारा सिंपल बना हुआ है इसे हम बैक पोस्ट बनाएंगे और जो फ्रंट पोस्ट बना हुआ है उसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो देखिए आप यहाँ से ये फ्रंट पोस्ट बनाया था, ये हमने सिंपल बनाया, फिर हमने फ्रंट पोस्ट बनाया, फिर हमने सिंपल बनाया, इस तरह से बनाया था। तो अब हम ऐसे ही बनाएंगे। देखिए ये वाला डबल क्रोशिया है स्टार्टिंग का, ये हमारा फ्रंट पोस्ट है तो हम इसे फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। फिर ये हमारा सिंपल बनाया था तो इसे हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर हम बैक पोस्ट बनाएंगे। एक हमारा फ्रंट पोस्ट हो जाएगा, एक हमारा बैक पोस्ट हो जाएगा। देखिए इस तरह से हम यहाँ कॉर्नर तक ले आते हैं, फिर आगे आपको बताएंगे कैसे बनाना है। देखिए बनाते हुए हम कॉर्नर पर आ गए हैं। यहाँ पर आपको देखिए एक वी बनाई दिखाई देगी, ये वी वाला, तो इसे हम इस तरह से बनाएंगे। वी को हम दोनों, दो डबल क्रोशिए हैं हमारे वी के, तो इनको हम एक साथ उठाएंगे और इनका हम एक बनाएंगे। ये हमने एक बना लिया और फिर हम फिर जैसे हमें दिखाई देगा सेम वैसे ही बनाते हुए हम इसमें आगे जाएंगे। एक बैक पोस्ट, एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और फिर नेक्स्ट वी तक हम बना लेते हैं। देखिए फिर से हम यहाँ पर आ गए हैं और ये हमारी वी दिखाई देगी आपको। इससे पहले वाले को हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और फिर यहाँ पर देखिए ये वी है, वी के हम दोनों डबल क्रोशिया को एक साथ बनाएंगे क्योंकि ये हमारी एक चेन थी और एक चेन के अंदर हमने वी बनाई थी। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा एक फ्रंट पोस्ट बना, एक यहाँ पर फ्रंट पोस्ट बना, फिर एक नेक्स्ट बनेगा।
देखिए तीन फ्रंट पोस्ट हमारे बनकर यहाँ पर आए हैं और तीन ही हमारे यहाँ पर देखिए इस कॉर्नर पर आए थे। एक, दो, तीन, तीन फ्रंट पोस्ट यहाँ पर आए हैं और तीन ही हमारे यहाँ पर आए हैं। तो इस तरह से बनाते हुए हम रो कंप्लीट करेंगे। कॉर्नर पर हमारे तीन फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनकर आएगा और रो बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसकी रॉन्ग साइड में आएंगे और रॉन्ग साइड से देखिए हम इसे पहले हम इसमें तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, टर्न करेंगे। देखिए ये हमारा फ्रंट पोस्ट है तो इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। फिर यहाँ पर देखिए जो हमारा राइट साइड में बैक पोस्ट था वो हमारे रॉन्ग साइड से फ्रंट पोस्ट बनेगा, तो इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं सेम वैसे ही बनाना है। एक हम बैक पोस्ट बनाएंगे, एक हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो बनाते हुए हम कॉर्नर तक लेकर आएंगे। देखिए ये हमारा कॉर्नर है जहाँ पर तीन हमने, ये देखिए तीन हमने डबल क्रोशिया बनाया था फ्रंट पोस्ट, तो हम यहाँ तक बना लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए बनाते हुए हम यहाँ तक आ गए हैं जहाँ पर हमारा देखिए ये बना था, और देखिए यहाँ पर हमारा ये फ्रंट पोस्ट बना है और यहाँ पर देखिए तीन हमारे, ये हमारे तीन फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया है। अब हम इन्हें बनाएंगे यहाँ पर। तो देखिए किस तरह से धागा लेंगे। ये जो हमारा पहला फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया है इसे हम बनाएंगे बैक पोस्ट बना लेते हैं और इसे बनाकर हम देखिए इस तरह से होल्ड रखेंगे, हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। धागा लेंगे, जो बीच वाला डबल क्रोशिया है इसे हम छोड़ देंगे। बीच वाले को छोड़कर हम तीसरे वाले डबल क्रोशिया को बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया और इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा बन गया। देखिए इस तरह से ये हमारा एक वी बन गई। दोबारा से फिर से हम बनाएंगे, धागा लेंगे और ये हमारा जो फ्रंट पोस्ट है इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर से हम एक बैक पोस्ट बनाएंगे। एक बार और हम आपको बता देते हैं, तो हम बनाते हुए कॉर्नर तक आएंगे, फिर आगे आपको बताएंगे कि ये कॉर्नर पर हम किस तरह से बनाएंगे। देखिए बनाते हुए फिर से हम कॉर्नर पर आ गए हैं और यहाँ पर ये देखिए हमारे तीन back front post double crochet जो हमने बनाए थे उनमें से हम पहले को बनाएंगे इस तरह से और हम इसे हाफ में होल्ड रखेंगे, धागा लेंगे, बीच वाले डबल क्रोशिया को नहीं बनाएंगे, जो सेकंड नंबर का उसे नहीं बनाएंगे, फिर हम थर्ड वाले को बनाएंगे।
इस तरह से। तो ये इस तरह से हमारे पास तीन लूप हो गए, तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर ये देखिए हमारे पास एक और वी बनकर आ गई है। अब हम धागा लेंगे और हम यहाँ पर जैसे भी हमें डबल क्रोशिया दिखाई देगा सेम ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे। और कॉर्नर पर हमारे पास जो तीन डबल क्रोशिया हैं फ्रंट पोस्ट, उनमें से हम पहले और लास्ट वाले को बनाएंगे और बीच वाले को हम छोड़ देंगे। तो बनाते हुए हम सेम ऐसे ही रो कंप्लीट करेंगे। तो बना लेते हैं। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है और फिर से हम यहाँ पर स्टार्टिंग में हैं और यहाँ पर मैंने थ्री चेन बनाई है। अब हम देखिए वैसे ही बनाएंगे जैसे हमारा दिखाई देगा। ये हमारा फ्रंट पोस्ट था तो हमने इसे फ्रंट पोस्ट बनाया। फिर हमारा ये बैक पोस्ट है तो इसे हम बैक पोस्ट बनाएंगे। फिर से फ्रंट पोस्ट दिखाई देगा, इसे हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो बनाते हुए हम इसे कॉर्नर तक लेकर आएंगे। तो हम बना लेते हैं। यहाँ पर ये हमारा कॉर्नर है, यहाँ तक बना लेंगे। देखिए कॉर्नर पर आ गए हैं और यहाँ पर देखिए आपको एक वी दिखाई देगी। तो अब हम यहाँ पर देखिए किस तरह से बनाएंगे। फ्रंट पोस्ट हमने बना लिया है, धागा लेंगे और देखिए ये जो हमारा बैक पोस्ट है इसे हम बनाएंगे। बैक पोस्ट वाले डबल क्रोशिया को हम बनाएंगे और इसे हम यहाँ पर होल्ड रखेंगे, कंप्लीट नहीं करेंगे। धागा लेंगे, वी को हम छोड़ देंगे, वी को हमने छोड़ दिया है। फिर से हम बैक पोस्ट लेंगे और इसे हम बनाएंगे और इस तरह से हम इन्हें कंप्लीट करेंगे। जैसे हमने फ्रंट पोस्ट बनाया था सेम वैसे ही हमने यहाँ पर बैक पोस्ट बनाया है। देखिए बैक पोस्ट बना लिया, अब धागा लेंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक वी बनती हुई आएगी। देखिए ये जो हम यहाँ से इसमें फंदे घटा रहे हैं, ये हम देखिए आपको रेड कलर में अगर साफ नहीं दिखाई दे रहा है तो आप ये सेम ऐसे ही बनाते हुए हमने दो वीडियो डाली है और दोनों ही पिंक कलर में है। और पिंक कलर में जो मैंने अभी एक से दो साल की गुड़िया के लिए डाला था तो उसमें भी मैंने ये गला बनाना सिखाया है और बाजू पे भी मैंने इसे बनाना सिखाया है। और एक और हमने ग्रीन कलर का डाला है, उसमें भी हमने ये गला बनाना सिखाया है कि किस तरह से बनेगा। तो मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ कि ये किस तरह से बनेगा। तो हम इसे बना लेते हैं। एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट बनाते हुए हम नेक्स्ट कॉर्नर तक आएंगे। और इस गले का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि ये वाले जो हम ये डबल क्रोशिया घटा रहे हैं ये किस तरह से घटेगा। वैसे तो मैं आपको एक्सप्लेन अच्छी तरह से कर रही हूँ, अगर नहीं समझ में आएगा तो आप उसमें देख के बना लेना, क्योंकि ये रेड कलर है इसमें साफ क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है। तो हम बनाकर इसे कॉर्नर तक लेकर आएंगे।
देखिए कॉर्नर तक हम आ गए हैं बनाते हुए, धागा लेंगे और अब हम यहाँ पर ये एक हम बैक पोस्ट बनाएंगे। इसे हमने होल्ड रखा, वी को हम छोड़ देंगे, फिर नेक्स्ट जो हमारा बैक पोस्ट है इसे बनाएंगे और इन तीनों को हम देखिए इस तरह से एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी ये एक वी बन जाएगी और राइट साइड से भी हमारी एक वी बनी हुई है। एक बार ये हमारी रॉन्ग साइड से वी बनेगी, एक हमारी फ्रंट साइड से बनेगी। तो इस तरह से बनाया। अब हम इसे बनाते हुए फिर से वही रो कंप्लीट करेंगे, एक बैक पोस्ट, एक फ्रंट पोस्ट और कॉर्नर पर जिस तरह से हमारा बनता हुआ आएगा सेम वैसे ही हमने इसे बनाना है और बनाकर इसे कंप्लीट करेंगे। तो रो कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है और हम रॉन्ग साइड में आ गए हैं। यहाँ पर देखिए हमने अब ये तीन चेन बनाई है। धागा लेंगे और जैसा हमें दिखाई देगा वैसा ही बनाएंगे, एक बैक पोस्ट और एक फ्रंट पोस्ट बनाते हुए हम इसे कॉर्नर तक लेकर आएंगे और इसमें हम टोटल पाँच रो बनाकर कंप्लीट करेंगे। आप अपनी मर्जी से पाँच या सात बना सकते हैं, जितना भी बड़ा आपको गला बनाना है। तो हम बनाकर इसे कॉर्नर तक लेकर आएंगे। देखिए हम बनाते हुए यहाँ कॉर्नर तक आ गए हैं। अब हम इसमें धागा लेंगे और जैसे हमने देखिए ये वी बनाई थी, देखिए ये दो वी दिखाई देंगे आपको, एक ये और एक। अब फिर से हम बनाएंगे, इसमें धागा लेंगे, जो ये हमारा बैक पोस्ट है इसे लेंगे और इसे हम होल्ड रखेंगे, फिर धागा लेंगे, वी को छोड़ेंगे और नेक्स्ट we को हम बनाएंगे। इस तरह से बनाकर इसे हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर से हम जो हमें जैसा दिखाई देगा सेम वैसे ही बनाते हुए हम जाएंगे और इसमें हम पांच रो बनाकर कंप्लीट करेंगे। कॉर्नर पर हमें इसी तरह से वी वी बनाते हुए जाएंगे। देखिए दोनों साइड से हमारी कुछ इस तरह से वी आएंगी। तो बनाकर हम कंप्लीट कर लेते हैं पांच रो और फिर आपको इसका लुक दिखाएंगे कि बनने के बाद कैसा आया है। देखिए पांच रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और गले का लुक देखिए कुछ इस तरह से आया है हमारा। देखिए इस तरह से हमारा गला बनकर आया है। पहले हमारा कितना बड़ा गला था और बनने के बाद देखिए ये कितना अच्छा और बना हुआ है। देखिए इस तरह से ये हमारा गला बना है। अब हम इस पर बटन पट्टी बनाएंगे, वो किस तरह से, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम, यहाँ पर हमारा ये धागा है, यहाँ पर पहले हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चेन बनाई और इसे हम टर्न करेंगे। ये जो हमने डबल क्रोशिया बनाया था, ये चेन है हमारी, यहाँ पर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक हमारी थ्री की चेन हो गई, एक हमने डबल क्रोशिया बनाया तो ये दो हो गई। फिर धागा लेंगे, नेक्स्ट में हमारे पास ये देखिए दो डबल क्रो, ये सॉरी तीन की चेन है, तो इसके अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाया, दो हो गए। फिर से बनाएंगे, हर एक डबल क्रोशिया के अंदर हम दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से।
एक बार और देखिए देखिए हर डबल क्रोशिया के अंदर हमने दो दो बनाए हैं। नेक्स्ट में जाएंगे दो डबल क्रोशिया, फिर से नेक्स्ट में जाएंगे दो डबल क्रोशिया, नेक्स्ट में जाएंगे दो डबल क्रोशिया, एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में जाएंगे दो डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में जाएंगे, यहाँ पर भी हम देखिए यहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बनाया। देखिए ये हमने जितने भी हमारा बॉर्डर बनाया था इसके अंदर हमने दो दो डबल क्रोशिया बना लिया है। अब यहाँ पर देखिए ये हमारी सिंगल क्रोशिया की रो है, इसके अंदर हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार हमने डबल क्रोशिया बनाया सिंगल रो में, उसके बाद हमारे पास ये दो डबल क्रो सॉरी डबल क्रोशिया है, इसके अंदर हम दो बार बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे, फिर से धागा लेंगे, फिर से हमारे पास सिंगल क्रोशिया की रो है, इसके अंदर हम एक बार बनाएंगे। जब हमारी सिंगल क्रोशिया की रो है इसके अंदर एक बार, फिर हमारे पास डबल क्रोशिया है उसमें हम दो बार, तो बनाते हुए हम इसे नीचे तक लेकर आएंगे। देखिए इस तरह से डबल क्रोशिया पर हम दो बार और जहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था वहाँ पर हम एक बार। तो हम बनाते हुए इसके एंड तक आ जाते हैं, बनाते हुए नीचे तक, फिर आगे आपको दिखाएंगे। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और अब हम इसके यहाँ पर देखिए एंड में आ गए हैं। देखिए यहाँ पर हमारा एंड हो गया है और ये नीचे हमारा बैक का पार्ट है, सॉरी नीचे का पार्ट है, इसे हम बाद में बनाएंगे। अब हम यहाँ पर थ्री की चेन बनाएंगे, एक दो तीन, टर्न करेंगे और यहाँ पर देखिए अब हम इसमें धागा लेंगे और हम इसे एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, एक फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, एक बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर से हम बैक पोस्ट बनाएंगे। एक फ्रंट पोस्ट बनाना है, एक हमें बैक पोस्ट बनाना है और बनाते हुए हम रो कंप्लीट करेंगे। देखिए इसमें भी हम सेम ऐसे ही बनाना है जैसे हमने गला बनाया था, एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट। ये हमारी बटन पट्टी बन जाएगी, एक फ्रंट पोस्ट की और एक बैक पोस्ट की। तो हम इसे बनाकर कंप्लीट करेंगे। इसके बाद हम दो रो और बनाएंगे, तो ये टोटल हम चार रो बनाकर कंप्लीट करेंगे, और एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट। तो हम इसे देखिए यहाँ पर हम पहले इसे बना लेते हैं और बनाते हुए हम देखिए यहाँ पर जब ये हमारा गला है, गले पर हम इतना सारा देखिए यहाँ तक हाफ में आकर इसे हम यहाँ तक पहले हम बना लेते हैं। यहाँ पर आने के बाद मैं आपको इसमें बटन होल बनाना बताऊंगी कि हम इसमें बटन होल किस तरह से बनाएंगे और फिर आगे आपको दिखाएंगे। तो हम यहाँ तक बना लेते हैं।
देखिए हम हाफ में आ गए हैं और हाफ हमने नीचे बना लिया है। अब हम इसमें बटन होल छोड़ेंगे, तो वो किस तरह से छोड़ेंगे, यहाँ पर देखिए हम दो चेन लेंगे। पहले हम दो चेन बनाएंगे, एक दो, दो चेन बनाई हमने और दो डबल क्रोशिया हम छोड़ देंगे और तीसरे वाले डबल क्रोशिया पर हम यहाँ पर देखिए हम क्या देखेंगे कि हमने ये बैक पोस्ट बनाया है और दो हमने चेन छोड़ दी है, तो हम यहाँ पर एक हम इसमें इसे बनाएंगे हम फ्रंट पोस्ट, इसे हम बैक पोस्ट बनाएंगे। तो इस तरह से देखते हुए हम नेक्स्ट जो तीसरा डबल क्रोशिया उसे बनाएंगे। तो ये हमारा बैक पोस्ट बना, ये हमारा फ्रंट पोस्ट बनेगा, फिर हमारा बैक पोस्ट बनेगा, तो ये हमारा फ्रंट पोस्ट बनेगा। यहाँ पर हमने दो चेन ली है, दो डबल क्रोशिया छोड़ देंगे और तीसरे में हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। देखिए ये हमारा एक बटन होल बन गया। फिर हम बैक पोस्ट बनाएंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर हम देखिए दस डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये तीन हमने बना लिया है, ये हमारा चार हो जाएगा, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। देखिए ये दस डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब फिर से हम यहाँ पर दस डबल क्रोशिया के बाद हम इसमें दो चेन लेंगे, एक दो धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए हमारे पास ये बैक पोस्ट बना है, दो चेन छोड़ेंगे तो हमारा ये फ्रंट पोस्ट बनेगा। तो यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और फिर से हम इसी तरह से बैक पोस्ट फ्रंट पोस्ट बनाते हुए अपना ये रो कंप्लीट करेंगे और बीच में हम ये होल छोड़ते हुए जाएंगे। बटन के लिए बटन होल हम छोड़ देंगे। तो बना लेते हैं, फिर आगे आपको बताएंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा होल बनते हुए आए हैं। तो बना लेते हैं, फिर आगे आपको इसका कैसे बनाना है वो बताएंगे। देखिए रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है और हम यहाँ पर एंड में आ गए हैं। यहाँ पर हम दो चेन लेंगे, एक दो धागा लेंगे और यहाँ पर ये देखिए दो डबल क्रोशिया है, तो हम लास्ट वाले पर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। जो ये हमारी थ्री की चेन है इसके अंदर हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये होल बना है। आपको जितने भी होल बनाने हैं आप इसी तरह से 10-10 डबल क्रोशिया छोड़ते हुए यहाँ से काउंटिंग करेंगे और 10 डबल क्रोशिया छोड़ते हुए हम ये बनाएंगे। तो हमारे यहाँ पर देखिए टोटल एक दो तीन, चार और पाँच। पाँच हमने होल रखे हैं। अब हम नेक्स्ट बनाएँगे। हम यहाँ पर एक, दो, तीन चेन लेंगे और टर्न करेंगे और इसके अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे, क्योंकि हमने यहाँ पर दो चेन ली थी तो दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये हमने दो डबल क्रोशिया बनाया। फिर हमारे पास ये फ्रंट पोस्ट है तो हम इसे फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। फिर हमें बैक पोस्ट दिखाई देगा, उसे बैक पोस्ट जो जैसा दिखाई देगा उसे बनाते हुए हम नेक्स्ट होल तक लेकर आएँगे। देखिए हम नेक्स्ट होल पर आ गए हैं। यहाँ पर हम धागा लेंगे और हमने दो चेन ली थी, दो नीचे छोड़ दिए थे, तो यहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक बनाया, एक और बनाया, ये दो हो गए। फिर हम यहाँ पर हमारे पास फ्रंट पोस्ट है तो हम इसे फ्रंट पोस्ट बनाएँगे, फिर नेक्स्ट में बनाएँगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम रो कंप्लीट करेंगे। और यहाँ पर देखिए ये हमने बनाते हुए आएँगे और इस होल के अंदर भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर नेक्स्ट में जाएँगे तो यहाँ पर भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएँगे और इसके बाद हम दो रो और बनाकर कंप्लीट करेंगे और जिससे हम अपनी हमारी ये बटन पट्टी बनकर कंप्लीट हो जाएगी। तो फिर आपको इसका आगे लुक दिखाऊँगी कि बनने के बाद ये देखिए बटन पट्टी हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है। और देखिए ये कुछ इस तरह से बनकर आई है। ये जैसे हमारी रेडीमेड में होती है सेम वैसे ही इसका लुक बनकर आया है। और सेम जैसे हमने यहाँ पर बनाई है हर एक डबल क्रोशिया के अंदर दो दो डबल क्रोशिया, सेम ऐसे ही हम दूसरी बटन पट्टी पर बनाएँगे। देखिए यहाँ पर, और इसमें हम कोई भी होल नहीं छोड़ेंगे और बनाकर इसके भी हम रो कंप्लीट करेंगे। इसके बाद देखिए हम यहाँ पर एंड में ये जो हमारा नीचे है, नीचे भी हम इसी तरह से बॉर्डर बनाएँगे। दो, एक उल्टा, एक सॉरी, एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट बनाते हुए हम यहाँ पर भी बॉर्डर बनाकर कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम पांच रो बनाकर इसकी लेंथ रखेंगे। और देखिए जो हमने ये बटन पट्टी बनाई है, देखिए इसका लुक किस तरह से आएगा मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। देखिए यहाँ पर हमने देखिए इस तरह से इसकी हमने बटन पट्टी बनाई है। ये देखिए जैसे हमने रेड में बनाई है सेम वैसे ही हमने देखिए इसे बनाया है। और देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया, जैसे हमारी रेडीमेड जैकेट होती है सेम वैसे ही इस पर भी हमारा ये बॉर्डर बना हुआ है और ये भी हमने इसी तरह से बनाया है। और यहाँ पर देखिए ये नेक साइड में है, सेम ऐसे ही हमारी ये बटन पट्टी बनेगी जैसे हमने इसे बनाया है। देखिए बटन पट्टी ये हमारी बनाने के बाद देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। और ये हमने वी गले पर बनाई है। जो हमारा वी गला बनाते हैं हम नीचे से स्टार्ट करने के बाद उसके ऊपर हमने ये गला बनाया है और बनने के बाद देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया है और बना हुआ बहुत ही प्यारा लगता है। आप किसी और भी कार्डिगन पर आप इसी तरह से बना सकते हैं बटन पट्टी और बनने के बाद बहुत ही प्यारा बनता है। तो चलिए अब हम रेड कलर में बाजू बनाना सीखेंगे कि किस तरह से बनाएंगे। देखिए अब हम यहाँ पर इसमें धागा ज्वाइंट करेंगे, कहीं से भी हम इसमें धागा ज्वाइंट, देखिए यहाँ पर ये जो डबल क्रोशिया है, यहाँ पर हम अपना धागा ज्वाइंट करेंगे। एक, दो, तीन चेन बनाई है। और फिर इसके बाद देखिए, यहाँ से हम देखेंगे इसमें ये हमने फ्रंट पोस्ट बनाया, फिर हमने बैक पोस्ट, फिर फ्रंट पोस्ट, फिर से हमने बैक पोस्ट। तो ये हमारा बैक पोस्ट बनेगा। तो अब हम इसे बनाएंगे। ये हमने फ्रंट पोस्ट बनाया है, नेक्स्ट हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से यहाँ पर देखिए, ये हमारा फ्रंट पोस्ट है, इस बार ये हमारा फ्रंट पोस्ट बनेगा और जो हमारा फ्रंट पोस्ट है उसे हम सिंपल बनाएंगे इस तरह से। फिर से हम इसमें सिंपल डबल क्रोशिया, फिर हम इसमें फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, जैसे जैसे इसमें दिखाई देगा से वैसे ही हम बनाते हुए जाएंगे। फिर से बनाएंगे। देखिए इस तरह से बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर हमने इसे थर्ड चेन में ज्वाइंट किया है। देखिए फिर से हम यहाँ पर एक चेन लेंगे और हर एक चेन के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हमने सिंगल क्रोशिया बनाया। नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से नेक्स्ट चेन में। इस तरह से बनाते हुए हम ये रो कंप्लीट करेंगे। हर एक चेन के अंदर हम एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो बना लेते हैं। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर हमने इसकी स्टार्टिंग की थी। फर्स्ट चेन जो हमने एक चेन बनाई थी इसके साथ हम इसे स्लिप स्टिच करेंगे और हम यहाँ पर देखिए फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और ये देखिए ये हमने फ्रंट पोस्ट बनाया था तो ये हमने सिंपल डबल क्रोशिया बनाया था। देखिए यहाँ पर, तो अब हम इसके अंदर यहाँ पर हम इसे फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, फिर हम एक सिंपल डबल क्रोशिया बनाएंगे। और देखिए इसी तरह से बॉर्डर बनाते, डिज़ाइन बनाते हुए हम इसकी लेंथ कंप्लीट करेंगे। दोनों बाजू ही हम अपनी बाजू के अकॉर्डिंग लेंथ रखेंगे, जितनी भी हमें इसकी लंबी लेंथ रखनी है बाजू बनाएंगे और उसके ऊपर हम एक फ्रंट पोस्ट एक बैक पोस्ट का हम बॉर्डर बना लेंगे और दोनों बाजू बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.